Hello everyone, today we will discuss a novel Kanthapura और जिसको लिखा है Raja Rao ने। ये नोवेल पब्लिश हुई थी 1938 में। सो, डिस्कस करते हैं Raja Rao के बारे में। फर्स्ट ऑफ ऑल उसके बाद हम नोवेल की बात करेंगे। इन्होंने दोनों तरह से के काम किए हैं। अपने वर्क में इन्होंने फिक्शन को और नॉन फिक्शन दोनों तरीकों का यूज़ किया है। इनके जो वर्क था वो बहुत ज़्यादा सिंपल लैंग्वेज में था, चाहे वो इनकी शॉर्ट स्टोरीज़ हो या फिर इनके नॉवेल्स हो। ये अपने वर्क के थ्रू जो नॉर्मल पीपल थे उन तक अपना वर्क पहुंचाना चाहते थे, ताकि जो लेस एजुकेटेड पीपल है वो भी इनके वर्क को पढ़ें और समझ सकें। इन इनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क की अगर हम बात करें, जो इनकी नॉवेल्स थी जो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी, तो वो है kanthapura, जो कि 1938 में पब्लिश हुई, जिसको हम इसमें डिस्कस करेंगे। ये इनका मास्टरपीस माना जाता है Raja Rao का। नेक्स्ट जो नोवेल है वो है the serpent and the rope, ये 1960 में पब्लिश हुई। The cat and the Shakespeare, ये 1965 में पब्लिश हुई थी। अगर हम इनकी कुछ शॉर्ट स्टोरीज़ की बात करें, क्योंकि जैसे हमने डिस्कस किया इन्होंने नोवेल नॉवेल्स और शॉर्ट स्टोरीज़ दोनों पे ही काम किया है, तो इनकी कुछ फेमस शॉर्ट स्टोरीज़ हैं। The police man and rose, ये 1978 में पब्लिश हुई थी। The cow and the berries, ये 1947 में पब्लिश हुई। अब हम डिस्कस करते हैं ये जो नोवेल है kanthapura, इस नोवेल में क्या है, क्या स्टोरी है, क्या इसकी सेटिंग है, इसके title के बारे में, इसके थीम के बारे में और करेक्टर्स को summary के साथ ही डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस नोवेल की summary. ये नोवेल स्टार्ट होती है इसमें जब हम गुलाम थे, जब हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स का ओवररूल था, शासन था। kanthapura एक गांव है और इसकी जो पूरी सेटिंग है इस नोवेल की वो उसी गांव में है। और ये जो गांव है यहाँ पे वैरायटी है कास्ट की, रिलीजन्स की, और जो लोग हैं वो अपने ट्रेडिशन को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं। जो उनके थॉट्स हैं, जो उनके एडमायर्स हैं, वो अपने टेम्पल्स की पूजा, जिस तरह से उनका एक तरह से कह सकते हैं जो ट्रेडिशनल बैकग्राउंड है वो पूरा देखने को मिलता है। जो हिंदू सोसाइटी है उसकी डोमिनेंसी भी इस नोवेल में देखने को मिलती है। इस नोवेल के जो नरेटर है वो अचक्का है, जो कि एक इसका मेन करेक्टर है जो इस पूरे नोवेल को नरेट करेंगी। ये एक ओल्ड एज की ब्राह्मण लेडी हैं। ये बताएंगी उस टाइम के सिचुएशन को, क्योंकि जब ये इवेंट हुआ था तब ये अपने यंग एज पे थी और राइट now ये ओल्ड एज पे है, और ये जो सारी स्टोरी है ये खुद ही नरेट करती हैं इस नोवेल की। बताती हैं कि किस तरह से जो kanthapura है उसमें दो तरह से जो पार्टीशन हो रखा था। एक एरिया में जो हाई क्लास सोसाइटी के लोग थे वो रहते थे, जो कि इसमें अपर कास्ट बोल सकते हैं, और दूसरा जो एरिया था वो शेड्यूल कास्ट के लिए था। और जो सिचुएशन थी वो शेड्यूल कास्ट के लोग और अपर कास्ट के लोगों के बीच में एक बाउंड्री थी जो कि तय करती थी एरियाज़ को कि कहाँ पे अपर क्लास के लोग रहेंगे और कहाँ पे शेड्यूल कास्ट के लोग रहेंगे। गांव का मिथ है कि उस गांव की एक देवी है जिसका नाम है केचम्मा, वो उस गांव की रखवाली करती है। अब ये मिथ है या रियलिटी, इसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता।
गाँव वालों का लेकिन ये थॉट है कि जो केचम्मा देवी है, उन्होंने उनके गाँव की रखवाली की है इतने सालों से और आगे भी करती रहेंगी। इस कहानी का जो प्रोटोगोनिस्ट है, उसका नाम है मूर्ति, जो इस नोवेल का एक हीरो या फिर हम प्रोटोगनिस्ट बोल सकते हैं। ये ब्राह्मण कम्युनिटी से बिलोंग करता है। लेकिन जैसे कि हमने डिस्कस किया कि यहाँ पे ब्राह्मण्स को क्रिटिक किया गया है इस नोवेल में, उनकी सिचुएशन को दिखाया गया है। जो मूर्ति है वो बाकी ब्राह्मणों से अलग है। वो बिल्कुल भी पार्शियलिटी में बिलीव नहीं रखता और जो डोमिनेंसी है ब्राह्मण्स की वो उसके अगेंस्ट में रहता है। एक बार जो मूर्ति है वो कहीं पे जा रहा था, विजिट कर रहा था, तो उसे एक शिवलिंग मिलता है, जिसको हम उस शिवलिंग को वो गांव के बीचों बीच में लाकर स्थापित कर देता है और वहाँ पे एक मंदिर बन जाता है। अब ये जो मंदिर था वो गांव का सेंटर पॉइंट था। गांव के जितने भी फेस्टिवल्स होते थे या जो हैप्पीनेस होती थी लोग आपस में शेयर करते थे या इनके त्यौहार होते थे, वो सारे यहीं पे यहीं पे सेलिब्रेट किए जाते थे। kanthapura जो गांव है वो अपनी परंपरा को फॉलो करता था। उसके जो ट्रेडिशनल मिथ्स थे वो उन्हीं को फॉलो करते थे। जैसे कि आप समझ सकते हैं कि जो गांव जो गांव के लोग हैं वो अपने रीति रिवाजों से बहुत जुड़े रहते हैं, तो उसी तरह का ये गांव था kanthapura, जहाँ पे इनको बिल्कुल भी बाहर लोगों का इंटरफेयर बिल्कुल पसंद नहीं था और ना ही ये किसी नोवेलिटी को एक्सेप्ट करना चाहते थे। ये उसी तरीके से जीना चाहते थे जैसे कि ये जीते आ रहे थे। जो इसका प्रोटोगोनिस्ट है इस नोवेल का, मूर्ति, वो एक बार शहर जाता है और वहाँ पे गांधी जी से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। ये वो टाइम था जब गांधी अपने अनुयायियों के साथ इधर उधर सभाएं आयोजित करते थे, लोगों को जागरूक करते थे, आज़ादी के बारे में सिखाते थे या देश में जो ये अज्ञानता है, जो अनइक्वालिटी है, जो कास्टिसिज्म है, रिलीजन है, इनके बारे में बताते थे। तो मूर्ति भी इनसे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गया वहाँ जाने के बाद। और जब ये वापस आता है अपने गांव kanthapura में, तो गांधी जी की उन्हीं बातों को रिपीट करता है, अपने गांव वालों को समझाता है। मूर्ति को अनटचेबिलिटी अन्याय लगने लगती है जब वो गांधी जी से मिलता है या उनकी बातें सुनता है। उस टाइम पे हमारे देश में अनटचेबिलिटी बहुत ज़्यादा थी। जो अपर कास्ट के लोग थे वो शेड्यूल कास्ट के लोगों को के साथ एक स्लेव के जैसा बर्ताव करते थे। यहाँ पे हम बात ब्रिटिशर्स की नहीं कर रहे हैं, हम इंडियंस की ही बात कर रहे हैं, स्पेशली जो ब्राह्मण कम्युनिटी थी वो। अब जो सिचुएशन थी मूर्ति की और जिस तरह से वो लोगों को बता रहा था, वो कास्टिसिज्म के अगेंस्ट में हो गया, वो रिलीजन को जो हिंदू थे उन्हीं को क्रिटिक करने लगा और अनटचेबिलिटी को भी, अनटचेबिलिटी के लिए वो बोलने लगा। तो जो उस गांव के ब्राह्मण थे उन्होंने इसको अपनी जाति से निकाल दिया, मूर्ति को, जो ये ब्राह्मण कम्युनिटी से था इसको निकाल दिया जाता है। और जिसकी बात जब इसकी माँ, मूर्ति की मदर नरसम्मा को पता चल जाती है कि उसे कम्युनिटी से निकाल दिया गया है, ब्राह्मण की कम्युनिटी से, तो वो शॉक हो जाती है और वो शॉक इस तरह होता है कि उसकी डेथ हो जाती है। अब यहाँ पे एक पुलिसमैन आता है जिसका नाम है बड़े खान। ये मुस्लिम ऑफिसर होता है जिसको kanthapura में लाया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा और इसका मेन एम होता है कि जो लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना जग रही है उसको ख़त्म करना।
यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह से इस ऑफिसर को लाने के बाद जो सिचुएशन है उस गाँव की कैसी हो जाती है। मूर्ति रंगम्बा नाम की एक पढ़ी लिखी यंग लेडी से मिलता है जो कि विधवा होती है। इसको गाँव से निकाल दिया जाता है, कास्ट से निकाल दिया जाता है, तो मूर्ति रंगम्मा के साथ रहने लगता है। जो रंगम्मा है वो वेल एजुकेटेड है और उसका भी जो एटीट्यूड है वो कहीं ना कहीं मूर्ति के साथ मैच करता है, इसीलिए मूर्ति इसके साथ रहने लग जाता है। रंगम्मा भी सोचती है कि इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंसी के लिए भारत को स्वतंत्रता मिले, इसके लिए सबसे पहले उन्हें अपना ही सम्मान करना पड़ेगा और ये जो कास्टिसिज्म है, जो रिलीजन है, इसको छोड़कर हमें एक साथ होना पड़ेगा। अब जो मूर्ति है वो लोगों के दिलों में एक जगह बना चुका था, तो मूर्ति को इनवाइट किया जाता है स्कैनफिक्सटन कॉफ़ी स्टेट में और इसको इनवाइट किया जाता है ताकि ये आए और मजदूरों को मोटिवेट करे। जब मूर्ति जाता है तो बड़े खान उसे रोकता है, क्योंकि यहाँ पे जो बड़े खान है या जो ब्रिटिशर्स है उनको डर होता है कि जो मूर्ति है उसकी स्पीच से जो इंडियंस है वो एक साथ आ जाएँगे, उनके हाथ एक साथ उठने लगेंगे। और यहाँ पे बड़े खान उसकी पिटाई कर देता है मूर्ति की, जिसे देखकर जो सारे मजदूर थे वो एक हो जाते हैं और बड़े खान को बहुत मारते हैं। डजेंट लाइक वायलेंस, कहीं ना कहीं अब वो गांधी जी से इन्फ्लुएंस था और उसको वायलेंस में बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं था। इसके बाद जो सिचुएशन है वो ऐसी होती है कि जो ब्रिटिशर्स होते हैं वो मूर्ति को वापस ले जाते हैं इसके एक्शन में, क्योंकि उसने बड़े खान को मारा था, उसकी वजह से जो कॉमन पीपल थे उन्होंने बड़े खान को मारा था। जो सिचुएशन है वो ऐसी है कि मूर्ति के साथ जो जितने भी लोग थे जिन्होंने बड़े खान को मारा था उनको ब्रिटिशर्स ले जाते हैं और जेल में बंद कर देते हैं। यहाँ पे ब्रिटिश अपनी पावर को शो कर रहा है कि किस तरह से अगर उसके अगेंस्ट में कोई जाएगा तो उसके साथ क्या होगा। मूर्ति गाँव में कांग्रेस कमेटी बना लेता है अपने ही गाँव के अंदर और बहुत सारे लोग जो हैं वो मूर्ति के साथ जुड़ने लग जाते हैं। ये वो टाइम था जब इंडिया को ज़रूरत थी एक लीडर की। हर गाँव में कहीं ना कहीं एक लीडर उठ खड़ा हो रहा था और मूर्ति उनमें से एक था जो कि kanthapura को रिप्रेजेंट कर रहा था। ये जो कमेटी बनी थी इसकी कुछ लीडर्स की अगर हम बात करें तो गोवडा, रंगम्मा, रचना और शीनू, ये इसके कुछ लीडर्स थे। अंग्रेज को अंग्रेज़ों को जब पता चला कि मूर्ति ने ऐसी कोई सोसाइटी बनाई है जिसमें लोग अपनी मर्ज़ी से इन इन्वॉल्व हो रहे हैं और कहीं ना कहीं फ्रीडम के लिए स्ट्रगल करने के लिए एक साथ हो रहे हैं, तो उन्हें ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी और जिसके बाद मूर्ति को अरेस्ट कर लिया जाता है। मूर्ति तीन मंथ तक जेल में रहता है और जेल में जो इसकी सिचुएशन है आप समझ सकते हैं कि उस टाइम पे जो देशभक्त होते थे या अपने देश के लिए कुछ करना चाहते थे उनकी क्या हालत। ब्रिटिशर्स को लगता था कि जो उनका आंदोलन है वो ख़त्म हो जाएगा क्योंकि जो उनका प्रोटोगोनिस्ट है, जो उनका हीरो है, वही जेल में है। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि जो इसकी वुमेन लीडर्स थी रंगम्मा, रंगम्मा अब उस कमेटी की लीडर बन चुकी थी और जिस तरह से मूर्ति मोटिवेट करता था लोगों को उसी तरीके से वो मोटिवेट करने लगी थी और जो गांव की औरतें हैं, जो लेडीज़ हैं, जो वुमेन हैं, जो गर्ल्स हैं, वो भी जुड़ने लगी थी।
यहाँ पे दिखाया गया है कि जो वुमेन है, वुमेन पावर को दिखाया गया है कि किस तरह से रंगम्मा ने एक लीडरशिप की क्वालिटी को एक लीडर बनकर अपने गांव को एक तरफ कर लिया और जो वुमेन है जिनको लोग हमेशा पिछड़ा समझते हैं वो भी उसके साथ खड़ी हो गई। मूर्ति की पॉपुलैरिटी डे बाय डे बढ़ती जा रही थी और जेल में जाने के बाद हम कह सकते हैं उसकी पॉपुलैरिटी और ज़्यादा बढ़ गई थी। अंग्रेज़ों ने kanthapura पर जुल्म करने स्टार्ट कर दिए, उनका जो टैक्स था उसका रेशो बढ़ा दिया और जो बड़े खान था उसको भी जब लोगों ने मारा उसके बाद भी उसका एग्रेशन बढ़ गया था और वो गांव वालों से बदला लेने लगा था। इसके बाद एक दिन ब्रिटिशर्स ने या फिर हम कह सकते हैं इनडायरेक्टली जो बड़े खान था इन सब ने मिलकर गांव में आग लगा दी और जो गांव के लोग थे उनको दूसरे गांव में जाना पड़ा और जिस गांव का नाम था काशीपुर। अब जब इस गांव के लोग काशीपुर गांव में गए तो काशीपुर गांव के लोगों ने इनका स्वागत उसी तरीके से किया जैसे कि गांधी जी अगर कहीं पे विजिट करते थे तो उनका होता था। जब ये लोग वहाँ पे गए तो देखा कि लोगों के हाथों में फूलों का हार है और वो इनके गले में डालकर उन्हें अपने गांव में आमंत्रित कर रहे हैं, उनका स्वागत कर रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि kanthapura के लोगों को एहसास हुआ कि कहीं ना कहीं उन्हें आज़ादी तो नहीं मिली, लेकिन वो आज़ादी के लिए एक कदम आगे ज़रूर पहुँच गए हैं। अब ये जो नोवेल है ये यहीं पे ख़त्म होती है फ्रेंड्स, लेकिन अब हम बात करते हैं इसके title की जो कि है kanthapura. आप देखेंगे ये नोवेल इसके लिए सफिशियंट है क्योंकि ये जो पूरी स्टोरी है ये kanthapura गांव को ही रिप्रेजेंट कर रही है, वहाँ के लोगों को दिखा रही है, वहाँ के माहौल को रिप्रेजेंट कर रही है। अगर हम themes की बात करें तो इसमें themes कौन-कौन सी हैं इस नॉवल में, तो Raja Rao ने इसमें ओरल ट्रेडिशन को, पॉलिटिकल पावर को शो किया है। ओरल ट्रेडिशन की अगर हम बात करें तो जैसे कि हमने नोवेल में डिस्कस किया कि एक टेम्पल है जो कि गांव के बीचों बीच में है और सारे फेस्टिवल्स वहीं पे सेलिब्रेट होते हैं। पॉलिटिकल पावर में यहाँ बड़े खान को देख सकते हैं कि किस तरह से जब मूर्ति को इनवाइट किया जाता है स्पीच देने के लिए तो वो उसे रोकता है। वो रोकना इसलिए चाहता है क्योंकि उसको आगे से ऑर्डर होता है ब्रिटिशर्स की तरफ से, क्योंकि मूर्ति की आवाज़ या फिर हम कह सकते हैं कि मूर्ति की स्पीच से लोग इन्फ्लुएंस होते हैं और उसके साथ होते हैं, इसलिए उसको रोकना चाहता था। नेक्स्ट थीम है इसमें गांधीज़म। इस नोवेल में हम देखते हैं कि गांधी का किस तरह से इफेक्ट पड़ता है हमारे प्रोटोगोनिस्ट मूर्ति पर, और वो जो इक्वालिटी को लेके बात करने लग जाता है, वो अनटचेबिलिटी पे बात करने लग जाता है, उसको हिंदू का जो बिहेवियर होता है उसके अगेंस्ट वो बात करने लग जाता है। जो कास्टिज्म बनाया था गांव वालों ने, या हम कह सकते हैं उस टाइम पे हमारे इंडिया में था, उसको क्रिटिसाइज़ करने लग जाता है। तो यहाँ पे गांधी का जो व्यू था वो देखने को मिलता है। यहाँ पे देखने को मिलता है कि जब बड़े खान को जो लोग हैं वो मारते हैं तो वो उसे पसंद नहीं करता है, क्योंकि वो जो वायलेंस को जो, जैसे कि गांधी जी वायलेंस को पसंद नहीं करते थे, उनसे इन्फ्लुएंस होके ही जो मूर्ति था उसने भी वायलेंस को छोड़ दिया था। नेक्स्ट थीम है इसकी नेशनलिज्म। कहीं ना कहीं ये अपने देश के लिए ही लड़ रहे थे, अपने देश के लिए ही उन्होंने एक कमेटी बनाई थी जिसकी कुछ लीडर्स थे, और इसके जेल में जाने के बाद जो उसका कमेटी थी, जो उसकी सोसाइटी थी, वो इतनी डोमिनेंट हो गई कि जो ब्रिटिशर्स थे वो उससे डर गए और गांव में आग लगा दी और इस तरह से इनको दूसरे गांव में शिफ्ट होना पड़ा।
नेक्स्ट थीम की अगर हम बात करें तो इसमें लेबर को शो किया गया है, एक्सप्लॉयटेशन को शो किया गया है। लेबर को किस तरह से शो किया गया है कि किस तरह से जो कॉमन पीपल हैं वो काम करते हैं, जैसे कि मूर्ति को इनवाइट किया था एक प्लेस पे ताकि वो आए और जो उसके लेबर्स हैं जो सिर्फ मजदूरी कर रहे हैं वो फ्रीडम में अपना योगदान दें, देश को आज़ाद कराने में अपना योगदान दें। तो इस तरह से जो इसका, जो इसकी themes हैं वो कंप्लीट होती हैं। इस नोवेल में हमने डिस्कस किया इसके title के बारे में, themes के बारे में और summary को। So if you like the presentation, if you like the novel, be with us. Goodbye and take care friends.